नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Roshan Sah study point पे। आज की इस वीडियो में हम 12वीं कक्षा के अध्याय 5 का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है प्राथमिक क्रियाएं। तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि प्राथमिक क्रियाएं होती क्या हैं और उसमें क्या क्या कार्य सम्मिलित होते हैं। तो प्राथमिक क्रियाएं वह क्रियाएं होती हैं जो प्रत्यक्ष रूप से हमारे पर्यावरण पर निर्भर होती है, यानी सीधे सीधे पर्यावरण पर निर्भर होती है, क्योंकि यह पृथ्वी के संसाधनों जैसे भूमि, जल, वनस्पति, भवन निर्माण सामग्री एवं खनिज के प्रयोग के विषय में बतलाती हैं। इस प्रकार आखेट, भोजन संग्रहण, पशुचारण, मछली पकड़ना, वनों से लकड़ी काटना, कृषि एवं खनन कार्य को प्राथमिक क्रियाकलापों में सम्मिलित किया जाता है। अब हम बात करते हैं कि आर्थिक क्रियाएं क्या होती हैं। तो मनुष्य द्वारा किए जाने वाले उन सभी क्रियाकलापों को जिनसे आय प्राप्त होती है आर्थिक क्रिया कहते हैं। आर्थिक क्रियाएं मुख्यतः चार प्रकार की होती हैं: प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक एवं चतुर्थक। यही वो क्रियाएं हैं जिससे मनुष्य अपना जीवन यापन करता है। अब हम सबसे महत्वपूर्ण विषय के बारे में जानेंगे, आखेट एवं भोजन संग्रहण। आखेट एवं भोजन संग्रहण क्या होता है? तो मानव सभ्यता के आरंभिक युग में आदिमकालीन मानव अपने जीवन निर्वाह के लिए अपने आसपास के वातावरण पर निर्भर करता था। अब हम बात किसके कर रहे हैं? प्राथमिक क्रियाओं की। तो प्राथमिक क्रियाएं क्या होती हैं? जो वातावरण से सीधे सीधे जुड़ी होती हैं। तो जो हमारा आदिमकालीन समाज था वो पूर्ण रूप से वातावरण पर निर्भर करता था, जो कि अपने जीवन निर्वाहन के लिए दो कार्य किया करता था। पहला, पशुओं का आखेट करना। दूसरा, अपने आसपास के जंगलों से कंदमूल एकत्रित करना। जो आदिम कालीन समाज था वह जंगली पशुओं पर निर्भर करता था। अत्यधिक ठंड एवं अत्यधिक गर्म प्रदेश वाले लोग आखेट द्वारा अपना जीवन यापन करते थे। ये बातें जानकर हमें ये स्पष्ट होता है कि जो हमारा आदिम कालीन समाज था पूर्ण रूप से हमारे प्राथमिक क्रियाकलापों पर निर्भर करता था। अब क्या हुआ, तकनीकी विकास हुआ। तो तकनीकी विकास के कारण मत्स्य ग्रहण आधुनिकीकरण से युक्त हो गया, लेकिन आज भी जो तटीय प्रदेश में रहने वाले लोग हैं अपना जीवन यापन करने के लिए मछली पकड़ते हैं तथा साथ ही जीवों की समाप्ति होने लगी। जैसे जैसे आधुनिकीकरण बढ़ा, लोगों के अंदर अब क्या हुआ, जैसे जैसे तकनीकी विकास हुआ जीवों की समाप्ति होनी शुरू हो गई, क्योंकि अवैध शिकार बढ़ते गए, जिसके कारण कई जातियों की समाप्ति हो गई अत्यधिक शिकार के कारण। क्योंकि प्राचीन काल में लोग पत्थर या लकड़ी के औजार का उपयोग करते थे, जिसके कारण मारे जाने वाले पशुओं की संख्या सीमित होती थी। आखेट तथा भोजन संग्रहण प्राचीनतम ज्ञात आर्थिक क्रियाएं हैं, इसलिए यह विश्व के भिन्न भिन्न भागों में कार्य भिन्न भिन्न स्तर पर भिन्न भिन्न रूपों में किया जाता है। यह कार्य ज़्यादातर आदिम कालीन समाज के लोग ही करते हैं। यह लोग अपने भोजन, वस्त्र, आवास की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पशुओं एवं वनस्पति का उपयोग करते हैं और इस कार्य को करने के लिए निम्न स्तरीय तकनीकी ज्ञान की आवश्यकता होती है। इसमें भोजन अधिशेष भी नहीं रहता एवं प्रति व्यक्ति उत्पादन भी कम होती है। विश्व के दो भागों में भोजन संग्रहण करने का कार्य किया जाता है। पहला, उच्च अक्षांश वाले क्षेत्र, जिसमें उत्तरी कनाडा, उत्तरी यूरेशिया एवं दक्षिणी चिली आते हैं, तथा दूसरा निम्न अक्षांश वाले क्षेत्र, जिसमें अमेजन बेसिन, उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया एवं दक्षिण पूर्वी एशिया का आंतरिक प्रदेश आता है। अब हम बात करते हैं व्यापारीकरण के। व्यापारीकरण जैसे जैसे समय के साथ तकनीकी विकास हुआ, तकनीकी विकास के कारण व्यापारीकरण भी बढ़ा, भौगोलिकरण के कारण व्यापारीकरण भी बढ़ा। तो आधुनिक समाज में भोजन संग्रहण के कार्य का विश्व के कुछ भागों में व्यापारीकरण भी हो गया। लोग कीमती पत्तों की छाल एवं औषधीय पौधों का प्रयोग करते थे व्यापार करने के लिए। हमारा दूसरा प्रकार है वाणिज्य पशु पालन। अर्थ, वाणिज्य पशुधन पालन में पशुओं का पालन फार्मों में किया जाता है। इसमें एक ही प्रकार के पशुओं को पाला जाता है। उदाहरण के लिए गाय, बकरी, भैंस, भेड़ आदि को पाला जाता है। दूसरा पॉइंट है पूंजी। वाणिज्य पशुधन पालन में पूंजी प्रधान होती है, क्योंकि इसमें पशुओं के चारे, छप्पर, आवास आदि पर तथा प्रजनन, चिकित्सा पर खर्च किया जाता है। तीसरा है श्रम।
वाणिज्य पशुधन पालन श्रम प्रधान भी होता है, क्योंकि इसमें पशुओं के देखभाल के लिए हमें श्रम की आवश्यकता होती है। चौथा है वाणिज्य कारण। वाणिज्य पशुधन पालन में व्यापारीकरण की दृष्टि से किया जाता है। इसमें पशुओं के द्वारा प्राप्त मांस, खाल, दूध आदि को डिब्बा बंद कर वैज्ञानिक तरीके से संशोधित किया जाता है और विश्व के अनेक भागों में भेजा जाता है। पांचवा है क्षेत्र। इसके प्रमुख क्षेत्र हैं USA, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप एवं न्यूजीलैंड। छठा पॉइंट है पशुओं के प्रकार। इनमें उसी विशेष प्रकार के पशुओं को पाला जाता है जिनके लिए वह जलवायु अनुकूल हो। सातवां है फार्मों में पशुओं का पालन वैज्ञानिक आधार पर किया जाता है। इसमें पशु की विशेष ध्यान प्रजनन चिकित्सा पर ध्यान दिया जाता है। अब हम अपने दूसरे टॉपिक का अध्ययन करेंगे जिसका नाम है पशुचारण। पशुचारण को मुख्य रूप से दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला चालवासी पशुचारण, दूसरा वाणिज्य धन पशुपालन। इनमें हम महत्वपूर्ण चीज़ों का अध्ययन करेंगे जिसमें पहला पॉइंट है अर्थ, दूसरा है मौसम, तीसरा है पूंजी, चौथा है श्रम, पांचवा है क्षेत्र और छठा है किन किन प्रकार के जानवरों का पालन किया जाता है। तो सबसे पहले हम चालवासी पशुचारण के बारे में जानेंगे। अर्थ, चालवासी पशुधन चारण वह प्राथमिक क्रियाकलाप है जिसमें पशुओं को प्राकृतिक परिवेश में पाला जाता है। पशुओं के मालिक चारे एवं भोजन की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होते रहते हैं। दूसरा है मौसम। यह गर्मियों के मौसम में पर्वतीय क्षेत्र और शरद ऋतु में मैदानी क्षेत्र की ओर प्रवास करते हैं। इस प्रकार वह पशुओं के साथ ऋतु प्रवास करते हैं। तीसरा है पूंजी। यह पशुचारण पूंजी प्रधान पशुचारण नहीं है क्योंकि यह प्राकृतिक परिवेश में रहते हैं। चौथा है श्रम। चालवासी पशुचारण में श्रम की भी आवश्यकता नहीं होती। पांचवा है क्षेत्र। इसमें प्रमुख क्षेत्र हैं उत्तरी अफ्रीका, यूरेशिया का टुंड्रा प्रदेश, मेडागास्कर, दक्षिण अफ्रीका, अरब प्रायद्वीप एवं मंगोलिया।
इस पशुचारण का वाणिज्य महत्व बिल्कुल नहीं होता है। और सातवां पॉइंट है पशुओं के प्रकार। चालवासी पशुचारण में एक ही समय में भिन्न प्रकार के पशुओं को पाला जाता है, जैसे सहारा के मरुस्थल एवं एशिया के मरुस्थल प्रदेशों में भेड़ व बकरी को पाला जाता है। हमारा अगला टॉपिक है निर्वाहन कृषि। निर्वाहन कृषि को मुख्य रूप से दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला आदिमकालीन निर्वाहन कृषि, दूसरा गहन निर्वाहन कृषि। गहन निर्वाहन कृषि को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला चावल प्रधान गहन कृषि, दूसरा चावल रहित गहन कृषि। आदिमकालीन निर्वाहन कृषि का अर्थ, निर्वाहन कृषि कृषि का वह प्रकार है जिसमें कृषि परिवार के भरण पोषण के लिए किया जाता है। इसका व्यापारिक महत्व नहीं है। यह आदिमकालीन निर्वाहन कृषि है जिसे स्थानांतरण कृषि भी कहा जाता है। दूसरा पॉइंट, खेत का आकार। इस प्रकार की खेती में खेतों का आकार भी छोटा होता है। तीसरा पॉइंट है कृषि पद्धति। इस प्रकार की कृषि में वनस्पति या जंगलों को काटकर या जलाकर साफ किया जाता है। खेत का उपजाऊपन समाप्त होने के बाद उस स्थान को छोड़कर किसी अन्य स्थान को कृषि के लिए तैयार किया जाता है। चौथा पॉइंट है औजार। इसमें पारंपरिक औजारों का उपयोग किया जाता है। लकड़ी, फावड़े एवं कुदाल का उपयोग किया जाता है। पांचवा पॉइंट है क्षेत्र। इसके मुख्य क्षेत्र हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। पहला अफ्रीका, दूसरा दक्षिण पूर्वी एशिया तथा तीसरा उष्णकटिबंधीय एवं मध्य अमेरिका। अब हम गहन निर्वाहन कृषि के पहले भाग को पढ़ते हैं, चावल प्रधान गहन निर्वाहन कृषि। अर्थ, चावल प्रधान कृषि में लोग परिवार के भरण पोषण के लिए खेती करते हैं। इसमें भूमि के छोटे से टुकड़े पर काफ़ी बड़ी मात्रा में चावल की कृषि की जाती है तथा जनसंख्या का दबाव खेती पर अधिक होता है। दूसरा, खेती का आकार। खेतों का आकार छोटा होता है तथा एक दूसरे से दूर दूर होता है। तीसरा पॉइंट, प्रमुख फसलें। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, चावल की कृषि अधिक मात्रा में की जाती है, सिंचाई और वर्षा पर निर्भर होती है। चौथा, श्रम। इस प्रकार की कृषि में खेतों का गहन उपयोग किया जाता है। इसमें यंत्रों की अपेक्षा मानव श्रम का अधिक महत्व होता है।
अब हम अपने अगले कृषि की बात करते हैं जिसका नाम है भूमध्य सागरीय कृषि। यह भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में की जाती है। भूमध्य सागरीय कृषि एक विशिष्ट प्रकार की कृषि है जिसमें खट्टे फलों के उत्पादन पर विशेष बल दिया जाता है। विशेषकर संतरे, अंगूर, अंजीर और जैतून का पैदावार अधिक होता है। शीत ऋतु में जब यूरोप तथा संयुक्त राज्य अमेरिका में फल एवं सब्जियों की आपूर्ति यहीं से की जाती है। यहाँ पर विशेष प्रकार के अंगूरों का उत्पादन मदिरा बनाने के लिए किया जाता है। इसके क्षेत्र हैं चिली, केप टाउन, उत्तरी अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका, दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी यूरोप तथा कैलिफोर्निया। इसके साथ ही हम बाजार कृषि के बारे में भी थोड़ा अध्ययन करते हैं। इस प्रकार के कृषि में अधिक मुद्रा वाले फसलों वह सब्जियों, फूलों को उगाया जाता है। इसमें खेतों का आकार छोटा-छोटा होता है। यहाँ पर यातायात के अच्छे संसाधन विकसित होते हैं। अब हम डेयरी कृषि का अध्ययन करेंगे। अर्थ, डेयरी कृषि एक विशिष्ट प्रकार की कृषि है जिसके अंतर्गत पशुओं को दूध के लिए पाला जाता है और उसके स्वास्थ्य, प्रजनन और चिकित्सा पर विशेष ध्यान दिया जाता है। पूंजी, डेयरी कृषि पूंजी प्रधान कृषि है क्योंकि इसमें पशुओं के लिए घास संचित करने के लिए भंडारण एवं छप्पर तथा दूध उत्पादन के लिए अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है। तीसरा पॉइंट है श्रम। यह कृषि श्रम प्रधान कृषि है क्योंकि इसमें वर्ष भर पशुओं के चढ़ने, दूध निकालने के लिए श्रम की आवश्यकता पड़ती है। बाजार, डेयरी कृषि का कार्य अधिकतर नगरीय तथा औद्योगिक केंद्रों के निकट स्थापित किए जाते हैं क्योंकि यहाँ ताज़े दूध की अधिक मांग होती है। पांचवा पॉइंट है नगरीय तथा औद्योगिक प्रदेश में विकसित यातायात के साधन, पाश्चरीकरण सुविधाएं उपलब्ध होती हैं। छठा पॉइंट है क्षेत्र, उत्तरी पूर्वी यूरोप, कनाडा, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया तथा तस्मानिया।
अगला टॉपिक है रोपण कृषि। रोपण कृषि का अर्थ, रोपण कृषि एक व्यापारिक कृषि होती है जिसके अंतर्गत बाजार में बेचे जाने वाले फसलों को बोया जाता है, जैसे चाय, कॉफ़ी, कोको, रबर, कपास, गन्ना अथवा केले को उगाया जाता है।
दूसरा पॉइंट है खेतों का आकार। इस प्रकार की कृषि में खेतों का आकार भी बहुत बड़ा होता है। तीसरा पॉइंट है पूंजी। रोपण कृषि एक प्रकार की पूंजी प्रधान कृषि है, क्योंकि इसमें बागान के रखरखाव, उसकी स्थापना आदि पर अधिक धन की आवश्यकता पड़ती है। चौथा पॉइंट है एकल कृषि। इस प्रकार की कृषि में एक प्रकार के फसल को उगाया जाता है। पांचवा पॉइंट है हमारा श्रम। रोपण कृषि में अधिक श्रम की आवश्यकता होती है और यह श्रम स्थानीय मजदूरों द्वारा ही लिया जाता है। छठा पॉइंट है तकनीक वह वैज्ञानिक विधि। इसमें उच्च तकनीकों का और वैज्ञानिक प्रौद्योगिकी का उपयोग किया जाता है। और हमारा सातवां और आखिरी पॉइंट है परिवहन के साधन। परिवहन के साधन सुचारू रूप से विकसित होते हैं जो बागान से सामान का बाजारों तक ले जाते हैं।